अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम MORPHY Richards Evoke four slice toaster को अनबॉक्स करते हैं और इसका review करते हैं। ये मैंने बॉक्स को खोला है, ये मनी ऑफ वाउचर है और साथ में इंस्ट्रक्शन बुक्स हैं। ये मुख्तलिफ़ ज़बान में इंस्ट्रक्शन बुक्स दी गई हैं। इसमें काफ़ी ज़बानों में इंस्ट्रक्शन और इसकी लुक आफ्टर का तरीका बताया गया है। पैकिंग भी बहुत अच्छी की गई है, आप देख सकते हैं। ये स्टिकर मैं रिमूव कर दूंगी और डैम्प स्पंज के साथ मैं इसको वाइप कर लूँगी। इसकी बैक पे क्रम्स ट्रे हैं जिसमें क्रम्स इकट्ठे होते रहते हैं और इनको कभी-कभी साफ़ करते रहना चाहिए। मैंने इसे प्लग कर लिया है और इसे अब मैं थोड़ी देर ऑन करूँगी ताकि इसके अंदर से सारे टॉक्सिक और स्मेल क्लीन हो जाए। ये कंट्रोल नॉब्स हैं, इनकी सेवन सेटिंग्स हैं। ये एजेक्ट स्विच हैं और ये रीहीट बटन्स हैं और ये बटन फ्रोज़न ब्रेड के लिए हैं। अब टोस्ट बनाते हैं। मैंने डायल को थ्री पे सेट किया है। हम एक वक्त में दो स्लाइस भी बना सकते हैं और फोर स्लाइस भी बना सकते हैं। दो स्लाइस के लिए अलहदा कंट्रोल्स हैं और दो स्लाइस के लिए अलहदा कंट्रोल्स हैं। ये तीन मिनट के बाद खुद ही पॉप आउट हो जाएंगे। ये परफेक्ट टोस्ट बने हैं। अब हम इसको मार्जरीन, बटर या मामलेड और जाम के साथ सर्व कर सकते हैं।
ये थ्री मिनट की सेटिंग के साथ मेरे लिए परफेक्ट टोस्ट बने हैं और मुझे ये toaster काफ़ी अच्छा लगा है। और फिर इंशाअल्लाह ताला मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।